नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। कांग्रेस में एक नया अभियान शुरू हो गया है, यानी पैसा फेंको और टिकट खरीदो। चुनावों में टिकट के लिए अब कांग्रेस पैसा लेने वाली है। Sonia Gandhi ने एक ऐसा अभियान चलाया है जो भारतीय राजनीति के लिए सबसे बड़ा दुर्भाग्य कहा जा सकता है। एक तरीके से पैसे देकर टिकट लेने को इन्होंने एक राजनीतिक और लीगल तरीका बना दिया है कि अब राजनीतिक पार्टी उनका अनुसरण करे, दूसरी राजनीतिक पार्टियों को भी ऐसा करना चाहिए, क्योंकि अब तक तो आरोप लगते रहते थे कि विधानसभा चुनाव में किसी उम्मीदवार ने आरोप लगाया कि इस पार्टी ने टिकट देने के लिए हमसे पैसे की मांग की है। लोकसभा चुनाव में भी ऐसे आरोप लगते रहते हैं कि किसी उम्मीदवार को टिकट देने के लिए उनसे पैसे की मांग की गई है। कुछ पार्टियों के ऊपर लगातार गंभीर आरोप लगते रहते हैं, जिसमें ज़्यादातर रीजनल पार्टियां हैं, जिसके बारे में कहा जाता है कि 70-80% टिकट उस पार्टी के पैसे देने के एवज में ही मिलते हैं। लेकिन अब कांग्रेस ने खुल्लम खुल्ला इसे वैधानिक लीगल दर्जा दे दिया है कि अगर आपको कांग्रेस का टिकट लेना है तो इसके लिए आपको डोनेशन के नाम पर पैसे देने पड़ेंगे, और ये पैसा तो आप सीधे तौर पर देंगे, Demand Draft बनाकर देंगे, लेकिन इसके बाद भी जिन उम्मीदवारों ने एप्लीकेशन दिए हैं, पैसे जमा किए हैं, उनके बीच भी कंपटीशन कराया जाएगा, टिकट की बोली लगाई जाएगी और जो सबसे ज़्यादा पैसा देगा उसे ही टिकट दिया जाएगा, उसे ही उम्मीदवार बनाया जाएगा। अब मतलब विधायक या सांसद बनना है कांग्रेस में तो आप बक्सा भर के पैसा रखिए और फिर जब चुनाव के बाद कांग्रेस की सरकार बन जाए तो लूटपाट मचाइए, या तो आप विधायक और सांसद बन जाएं तो डेवलपमेंट के फंड का, एमपी एलएडी का फंड जो होता है वो fund, local area development programme के फंड का पूरी तरह से इस्तेमाल कीजिए वो पैसा इकट्ठा करने के लिए जो आपने पार्टी हाईकमान को टिकट देने के बदले दिया था। ये शुरुआत हो चुकी है और इसके लिए शुरुआत जो की गई है कांग्रेस के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष के प्रदेश से की गई है। खड़गे को शायद इसीलिए Sonia Gandhi ने कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया है ताकि वो जो लंबे समय से कांग्रेस में इस बात की चर्चा चल रही है कि अब टिकट लेने के लिए पैसा दिया जाए, उसको इंप्लीमेंट करवाया जाए और इसकी शुरुआत कर्नाटक में होने वाले विधानसभा चुनाव से करवाया जाए, क्योंकि कर्नाटक से ही Mallikarjun Kharge आते हैं। कर्नाटक में अगले साल मई में लगभग चुनाव होना है और इसके लिए वहां पर तैयारी की जा रही है, एप्लीकेशन लिए जा रहे हैं। तो फिर क्यों न कर्नाटक से इसकी शुरुआत की जाए और 2023 में जो लगभग 10 राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं, उन चुनावों में कांग्रेस इतना पैसा इकट्ठा कर ले कि 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव के लिए Rahul Gandhi के लिए बड़े-बड़े एडवर्टीजमेंट किया जाए, कांग्रेस के पोस्टर लगाए जाएं और सैकड़ों करोड़ रुपया चुनाव प्रचार के लिए जो खर्च किए जाने हैं उसकी वसूली पहले से ही कर ली जाए। हालांकि कांग्रेस को लगभग ये भरोसा है कि इन जगहों पर जहां-जहां विधानसभा चुनाव होने हैं वहां उसकी जीत की संभावना नगण्य है, लेकिन अगर जीत नहीं होती है तो क्या पैसे कमाने का जरिया खत्म कर दिया जाए। इसी बात की चर्चा हुई और कांग्रेस में इस बात को इंप्लीमेंट करने का आदेश दिया गया। खड़गे ने पहले ये अनाउंस किया कि कर्नाटक विधानसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों के एप्लीकेशन लिए जाने शुरू करने चाहिए और फिर ये जिम्मेदारी कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष DK Shivakumar को दी गई। DK Shivakumar ने पूरी प्लान बनाई और फिर उन्होंने एक अनाउंसमेंट किया कि कांग्रेस के विधानसभा चुनाव में अगर कांग्रेस के लिए टिकट लेना है तो उसके लिए सभी को पैसे देने पड़ेंगे। ये जरूरी नहीं है कि वो विधानसभा चुनाव पिछली बार जीते हो या हारे हों, अगर कोई विधायक बना हुआ है उसको भी पैसे देकर ही टिकट लेने होंगे। और इसके लिए एक पूरा फॉर्मेट बनाया गया। उस फॉर्मेट में कहा गया कि 5 नवंबर से 15 नवंबर तक आप विधानसभा सीटों के अनुसार अपने अपने क्षेत्र के अनुसार वहां पर उम्मीदवार बनने के लिए एप्लीकेशन दे सकते हैं। एप्लीकेशन देने के लिए आपको 2 लाख रुपए का DD यानी Demand Draft बनाना पड़ेगा और कांग्रेस में इस एप्लीकेशन के साथ आपको देना पड़ेगा। इसके अलावा उन्होंने इसके लिए डिस्काउंट का भी ऑफर रखा है कि अगर आप S C S T candidate हैं तो उसमें 50% का डिस्काउंट दिया जाएगा, क्योंकि अनुसूचित जाति जनजाति के लोगों को ये लोग अभी भी गरीब मानते हैं, चाहे वो विधानसभा चुनाव ही क्यों न लड़ रहे हों, लोकसभा का चुनाव ही क्यों न लड़ रहे हों, उनका राजनीतिक जीवन लंबा हो या फिर वो पहले से ही पैसे कमा के रखे हुए हों। इसलिए उन लोगों को 50% की छूट दी गई है और इस 50% की छूट के साथ उन्हें 1 लाख रुपए का Demand Draft जमा करना होगा। यानी 2023 में जिन जिन जगहों पर विधानसभा के चुनाव होने हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट कर्नाटक और पहले है। मई में वहां चुनाव होने हैं विधानसभा के, और उससे पहले जो फरवरी में चुनाव होने हैं तीन राज्यों में, वहां नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं और उन राज्यों में कांग्रेस के टिकट लेने के लिए दो लाख या दो हजार रुपया देने के लिए कोई तैयार नहीं होगा, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स में जितने राज्य हैं वहां से कांग्रेस पूरी तरह से साफ हो चुकी है। पच्चीस लोकसभा की सीटों में से एक भी कांग्रेस के पास नहीं है, ना कहीं भी सरकार है, और धीरे-धीरे कांग्रेस खत्म होती जा रही है नॉर्थ ईस्ट से। लेकिन जहां-जहां पर थोड़ी उम्मीद लोगों को है कि यहां पर कुछ सीटें कांग्रेस जीत कर आएगी और वो सीट उनकी भी हो सकती है, इसलिए कंपटीशन करवाया जा रहा है। कर्नाटक में मई में विधानसभा का कार्यकाल पूरा होगा, उससे पहले चुनाव होने हैं और पाँच नवंबर से पंद्रह नवंबर तक एप्लीकेशन देने के लिए एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है कांग्रेस में। यानी एक सीट पर इनिशियल अमाउंट दो लाख रुपया आपको जमा करना होगा और साथ ही आपको एस सी एस टी होने का फायदा फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट के साथ मिलेगा। तो देखा जाए तो दो हज़ार तेईस में जो चुनाव होने हैं उसमें से दो सौ चौबीस सदस्यों वाली विधानसभा कर्नाटक की है, जिसमें कांग्रेस ने इनिशियल तौर पर एक एक कैंडिडेट अगर एक विधानसभा से भी अप्लाई करते हैं तो उसमें लगभग साढ़े चार करोड़ रुपए की व्यवस्था Demand Draft के थ्रू कर ली है। लेकिन इसके साथ ये भी सोचना चाहिए कि एक विधानसभा सीट पर कम से कम तो कांग्रेस में पांच एप्लीकेंट यानी कि पांच लोग उम्मीदवारी के दावा तो कर सकते हैं। अगर इस तरीके से भी देखा जाए तो इनिशियल मनी जो किसी टेंडर में भरा जाता है, किसी भी टेंडर के लिए डाला जाता है, उसकी इनिशियल मनी जो ये दो लाख रुपया रखे हैं उसके हिसाब से बीस से पच्चीस करोड़ पहले ही कांग्रेस के जेब में आ जाएगी। और फिर ये बोली लगना शुरू होगा कि जो पाँच, छः, दो, चार लोगों ने एक विधानसभा सीट के लिए अप्लाई किया है वहां पर कौन ज़्यादा से ज़्यादा पैसा दे सकते हैं और वो पैसा अंदर खाने की होगी। उस पैसे को अनाउंस नहीं किया जाएगा, बल्कि वो ब्लैक मनी का पैसा होगा जो कैंडिडेट पीछे के दरवाजे से आकर बताएंगे कि हम इस सीट के लिए एक करोड़ दे सकते हैं, दो करोड़ दे सकते हैं, पाँच करोड़ दे सकते हैं। यानी कि सैकड़ों करोड़ का एक खेल कर्नाटक विधानसभा चुनाव की घोषणा से पहले ही वहां पर शुरू हो चुका है और ये क्षेत्र Mallikarjun Kharge का है, वहीं से वो हैं अभी। इसीलिए कर्नाटक के अंदर कांग्रेस में तीन तीन गुट बने हुए हैं। एक तरफ सिद्धारमैया हैं तो दूसरी तरफ DK Shivakumar और तीसरे एंगल में Mallikarjun Kharge हैं। ये लंबा समय जो दिया गया है इन तीनों के अपने पैसे कमाने के लिए और Sonia Gandhi, Rahul Gandhi के जेब भरने के लिए दिया गया है, क्योंकि अगर देखा जाए तो DK Shivakumar अपने आप में बड़े घोटालेबाज, पूंजीपति, पैसे वाले व्यक्ति हैं, क्योंकि यंग इंडिया प्राइवेट लिमिटेड के लिए DK Shivakumar और डीके सुरेश जो दोनों भाई हैं, इन लोगों ने काफ़ी पैसे दिए थे, जिसके लिए ईडी इनसे पूछताछ भी कर रही है। इनकम टैक्स के छापेमारी जो हुई थी उसमें आठ करोड़ के करीब कैश बरामद हुए थे DK Shivakumar के ठिकानों से, जो दिल्ली में हैं, अलग-अलग लोगों के घर में ये पैसे छुपाए हुए थे। लेकिन अब वो और भी कमाने के फिराक में लग गए हैं और उसके बाद जो नवंबर दिसंबर में चुनाव होने हैं मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और राजस्थान विधानसभा के, उसके लिए भी इंतजाम किया जा रहा है कि वहां पर टिकट के लिए उम्मीदवारों की बोली कैसी होगी और वहां पर इनिशियल मनी कितना रखा जाना चाहिए, क्योंकि राजस्थान में तो अभी सरकार है और जो विधायक जीत के आए हैं वो तो उससे भी ज़्यादा बड़ी बोली लगाने के लिए तैयार है। जो वेटिंग में खड़े हैं वो भी इकट्ठा करना शुरू कर देंगे कि अभी कर्नाटक में होना है तो उसके बाद दिसंबर तक नंबर आएगा राजस्थान का, तेलंगाना का, उसके साथ ही उससे पहले नवंबर में चुनाव होने हैं मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में। तो इन जगहों पर विधायकों ने तैयारी शुरू कर दी है और जो टिकट लेना जिनको है उन्होंने भी पैसा इकट्ठा करना शुरू कर दिया है, क्योंकि बिना बोली लगाए अब कांग्रेस में विधानसभा या लोकसभा के टिकट के लिए उम्मीदवार नहीं बनाए जा सकते, टिकट नहीं दिए जा सकते। और ये Sonia Gandhi के बेशर्मी की पराकाष्ठा है, क्योंकि जिस तरीके से टिकट के लिए आवेदन करना और फिर उसके लिए अमाउंट निर्धारित करना इन लोगों ने शुरू किया है, उससे ये तो साबित होता है कि जो विधायक लाखों करोड़ों लीगल तरीके से अनाउंस करके खर्च करके वो विधायक या सांसद बनेगा, वो विधायक और सांसद बनने के बाद करप्शन का शिकार होगा, करप्ट होगा, क्योंकि उसने पहले ही इन्वेस्टमेंट किया है। जिस तरीके से सरकारी नौकरियों में जो लोग पैसे देकर नौकरी में जाते हैं, दलालों के थ्रू जाते हैं, उनके दिमाग में पहले ही सेट होता है कि वो इतना इतना पैसा देकर अगर नौकरी करने जा रहे हैं तो उसकी भरपाई उस नौकरी से ही होगी, उससे जितना हो सके लूट लो, खसोट लो, बटोर लो। और उसी तरह अब कांग्रेस में भी होने जा रहा है, जो कि इस बीच जो सरकार नहीं बन रही थी, चुनाव नहीं जीत रहे थे, तो कांग्रेस का खजाना भी खाली हो रहा था, सोनिया और Rahul Gandhi का खजाना भी खाली हो रहा था, तो उसको भरने का एक नया तरीका ढूंढा गया है और अब कांग्रेस में टेंडर निकाले जा रहे हैं, टिकट देने के लिए बोली लगाई जा रही है और ये पैसे देकर विधायक और सांसद बनाने के लिए एक लीगल तरीका भी ढूंढा जा रहा है। तो इसी तरह के खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।